indore में दो सरकारी विभागों के बीच एक विषय पर चल रही लड़ाई अब आपसी सहमति से खत्म होने की कगार पर है। दरअसल नगर निगम और रेलवे के बीच शास्त्री ब्रिज के आसपास लगे होर्डिंग्स को लेकर विवाद शुरू हुआ था। देखिए रिपोर्ट। दरअसल कोर्ट से होर्डिंग हटाने के आदेश होने के बावजूद रेलवे के द्वारा होर्डिंग नहीं हटाए गए थे, जिस पर निगम ने कोर्ट में कई बार अवमानना की शिकायत की थी। गौरतलब है कि इंदौर नगर निगम के द्वारा शहर में बड़े स्तर पर होर्डिंग हटाने की कार्रवाई शुरू की गई थी, जिसके परिणाम स्वरूप शहर से बड़ी संख्या में अवैध होर्डिंग्स को हटाया गया था। वहीं रेलवे के भी शहर में स्टेशन और उसके आसपास बड़ी संख्या में होर्डिंग लगे हुए थे, जिन्हें लेकर निगम ने आपत्ति दर्ज कराई थी, जिस पर निगम और रेलवे विभाग आमने सामने आ गए थे। निगम और रेलवे के बीच चल रही यह लड़ाई कोर्ट तक पहुंची और कोर्ट ने रेलवे को सभी होर्डिंग्स हटाने के आदेश भी दिए। बावजूद इसके रेलवे ने किसी प्रकार की कार्रवाई नहीं की, जिसके बाद अब रेलवे ने निगम को पत्र लिखकर एक समिति का गठन करने की बात कही है, जिसमें उन्होंने रेलवे के अधिकारियों को भी शामिल करने की शर्त रखी है, जिस पर संज्ञान लेते हुए अब निगम विभाग रेलवे के अधिकारियों को शामिल कर एक समिति का गठन करेगा, जो रेलवे के होर्डिंग्स पर अपनी रिपोर्ट तैयार करेगी और उसके बाद इन होर्डिंग्स पर फैसला लिया जाएगा।
इस होर्डिंग का जो विवाद है, हालांकि वो पूरी तरीके से हमारे पक्ष में है, लेकिन उनका कहना है कि उनके किसी अधिकारी को शामिल करके एक समिति बनाई जाए और इसका कोई म्यूचुअली बातचीत करके कोई रास्ता निकाला जा सके। इस संबंध में एक समिति का गठन कर दिया गया है, जिसमें रेलवे के लोगों को भी रखा जा रहा है। मुझे लगता है कि पंद्रह बीस दिन लगेंगे जब तक उस समिति की रिपोर्ट आती है। तो समिति की रिपोर्ट के बाद में जो भी नगर निगम के हित में होगा और शहर के हित में होगा, हम लोग वो काम करेंगे।
कुल मिलाकर निगम और रेलवे के बीच चल रही यह लड़ाई कोर्ट तक पहुंची और कोर्ट ने रेलवे को सभी होर्डिंग्स हटाने के आदेश भी दिए। बावजूद इसके रेलवे ने किसी प्रकार की कार्रवाई नहीं की, लेकिन अब आपसी सहमति से इस मामले को सुलझाने की निगम और रेलवे द्वारा कोशिश की जा रही है। Bureau report, MP news, Indore.